बुरे बनो तभी सफल बनोगे ये मोटिवेशन वीडियो आपके लिए इसे ध्यान से जरूर सुनना अच्छे बनो बच्पन से यही सिखाया जाता है कि अच्छे बनो बड़ों से सीखो देवो शर्माजी की बेटे की सरकारी नोक्री लग गई कुछ सीखो उनसे देखो तिवारी जी का लड़का है ना वो अपने घरवालों की बात मानकर इंजिनिरिंग की तियारी कर रहा है उसकी तरह अच्छा बनो और देखो श्रिवास्तु जी का लड़का कैसे सब में घुल मिल रहा है कैसे सब में घुल मिल के रहता है वो कुछ उससे भी सीखो बात माना करो अच्छे बनो जैसा सब कहे वैसा किया करो क्योंकि तुम अभी छोटे हो और तुम्हें कुछ नहीं पता इस दुनिया के बारे में आज का वीडियो कुछ लोगों को रास नहीं आएगा पर मैं हिम्मत रखता हूँ वो सब कड़वी बाते बोलने की जिनको सच्चाई की चादर से ढखके हर किसी को बच्पन में ही परोज दिया जाता है और उस चादर के नीचे क्या होता है वही जो होता आया है मिडल क्लास मैल ऐसी बाते जिनको अच्छी बाते माना जाता है लेकिन वो बाते वो रूल्स इंसान को मिडल क्लास में ही रखते है आज मैं कहता हूँ कि बुरा बनना सीख लो आज मैं कहता हूँ कि तुमें वो नहीं करना कुछ अलग करना पड़ता है हर कोई जानता है यह तो फिर वैसा ही क्यों करते हो जैसा यह भीड करती रहती है घर वाले सबजी मंडी में टमाटर की रेट पांच रुपए कम करवाने के लिए आदा घंटा खराब कर देंगे लेकिन घर पे आके अपने बच्चों को यह नहीं कि बेटा पैसा ज्यादा जरूरी है पूरी सच्चाई जानके भी अपने बच्चों का होसला यह कहा कर नहीं बढ़ाएंगे कि बेटा मैंने कहता कि तुनोकरी करे लेकिन जो भी करे पूरी इमानदारी से करे पर वो कहेंगे क्या तीवारी जी के लड़के वो देखो लेवल पे दुनिया है उस लेवल पे रहने की जरूरत नहीं है बलकि उससे उपपर रहने की जरूरत है और दुनिया से उपपर उठने के लिए जुंड में रहने की जरूरत नहीं है उसके लिए अकेले तपस्चा करने की जरूरत है लोग तुम्हें बोलेंगे कि तुम बड उपर उठाने का टाइम आ गया इस तरह की बुराई लेने में बलाई है क्योंकि किसे के कहने से तुम बुरे नहीं बन जाते और अगर कोई तुमें बुरा कहता भी है तो इसका मतलब तुम बुरे नहीं हो बलकि केवल तुम उनके जैसे नहीं हो अगर तुम अपनी लाइफ के टार्गेट के लिए काम कर रहे हो न और कोई तुम्हें बोले कि तुम तो यार बड़े बुरे आदमी हो कभी किसी फंक्षन में नहीं जाते तो बुरे बने रहो मेरे दोस्त अगर तुम रात को तीन बजे तक अपने सपनों को पुरा करने के लिए जगे हो और सुबह कोई तुम्हें बोले कि तुम तो बड़े बुरे हो यार सुबह आठ बजे उड़ते हो तुम्हें तो पाँच बजे उठना चाहिए तो बुरे बने रहो मेरे दोस्त इस बुराए में बहुत अच्छा ही छिपी है जीद फिक्स की आँखो से देखना बहुत फेस किया लाइफ में अच्छा बन के कुछ नहीं मिला रूल्स उनके लिए बनाये जाते हैं जो उसी लेवल में जीना और मनना चाहते हैं रूल्स को तोड़ना सीखो बुरा बनने का मतलब यह नहीं की गाली दो मार पीट करो किसी का अपमान करो बुरा बनने का मतलब है बड़ा अजीब सा लग रहा है मुझे कहने में पर बुरा बनने का मतलब है कि जैसा बनना चाहते हो न वैसा बनो और जैसा दुनिया तुमको बनते हुए देखना चाहती है वैसा कभी मत बनो जंगल में जो सीधा पेड होता है न वो सबसे पहले काटा जाता है आज की दुनिया में जो सबसे सीधा बन्दा होता है न उसको सबसे पहले दोखा मिलता है अगर किसी साप में जहर भी ना हो तो भी वो फुफकारता रहता है क्यों? क्योंकि अगर किसी कुछ जराबी बना पड़ी ना कि इस साप में तो जहर ही नहीं है तो उसको वहीं पे मार देंगे अगर आपको कुछ गलत लग रहा है तो उसको गलत ही बोलो किसी के कहने से या जोर देने पे उसको सही मत बोलो क्योंकि गलत गलत होता है और आपके लिए क्या सही है ये आपको पता है अगर कोई आपकी सेल्फ रेस्पेक्ट पे उगली उठा राना तो ऐसे लोगों की नजरों में बुरे बन जाओ और दूर हो जाओ किसी के आगे गुठने टेकने की जरुवत नहीं है अगर तुमारे इरादों में और तुमारी महनत में दम है ना तो सामने वाला बन्दा आके गुठने टेकेगा तुमारे सामने तुमसे सोरी बोले लो तुमारे नाम के हजारों बन्दे इस दुनिया में लेकिन तुम्हारी परसनिलिटी सबसे आलग है अगर कोई केवल इसलिए तुम्हें बुरा बता रहा है कि तुम उनके जैसे नहीं हो तो ऐसा बुरा बनने में बहुत बलाई है कोई दिक्कत नहीं है इस दुनिया में जब जब भी कोई बड़ा आदमी बना है ना जब जब किसी इनसान को ताली मिली है ना तो एक चीज और याद रखना कि उसने कभी ना कभी अपनी लाइफ में गाली जरूर खई हो वो कभी ना कभी अपनी लाइफ में बुरा जरूर बना होगा just because वो वैसा अच्छा नहीं था जैसा दुनिया को लगता था कि अच्छा क्या होता है शब्दों में चक्कर मत खाना गोल गोल दुबरा बोलता हूं हर बड़ा बनने वाला इंसान किसी ना किसी के नजरिये में बुरा जरूर बना है और वो क्यो बना है just because वो वैसा नहीं था जैसा दुनिया को लगता था कि अच्छा क्या होता है अगर तुम्हारा मन नहीं है किसी के साथ घुमने जानेगा तो मज जाओ अगर किसी रिलेशन्शिप में इज़्ज़ से ज़्यादा अपमान मिल रहा है न तो मत घसीटो यार अतनी इज़्ज़त को और उस जबरदस्ती के रिष्टे को तुम्हें बुरा बताया जाएगा पर किसी के कहने से क्या होगा जब बारिश होती है ना तो आदे लोग खुश होते हैं और आदे लोग गाली जते हैं तो यार जोब करो जोब से ज़्यादा जरूरी खुद का बिजनिस करना है तो बिजनिस रन करो और बिजनिस करने से ज़्यादा पढ़ा ही जरूरी है तो पढ़ा ही करो How simple it is Don't make it जबरदस्ती यार कि दुनिया नहीं करने देती मेरी बात कान खुल के सुनो आज तक इस दुनिया में ऐसी कोई चीज नहीं बनी है जिसको इस दुनिया का हर इंसान अच्छा बताए कोई ना कोई जरूर होगा जो उसको बुरा बताएगा तो अगर तुम्हें कोई बुरा बता रहा है तो don't worry इसने कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला फर्क इसी से पढ़ेगा कि आपके इरादे कैसे हैं और आपका मकसद क्या है इसके लावा और कोई फैक्टर नहीं इस ब्रहांड में जो अच्छे बुरे का क्राइटेरिया डिसाइड कर सके अच्छे और बुरे का सबका उपीनियन अलग लग होता है अगर आपके नजर में आप अच्छे हो तो that's good और आपके नजर में अगर आप बुरे हो लेकिन अपनी जग़े सही हो तो that's also good अच्छा बनना है तो खुद के दिल से अच्छा बनो अपने rules खुद बनाओ क्योंकि life तुमारी है यार मकसद तुमारा है, नाम तुमारा है कुछ मिलेगा तुम्हे मिलेगा कुछ नुकसान होगा तुम्हे नुकसान होगा मैं आपको कभी बुरा कहके नहीं पुकारूंगा क्योंकि मेरे सपनों के लिए मैं खुद बुरा बन चुका हूँ अपना ख्याल रहिए